शिक्षक दिवस। समाज को सही दिशा दिखाने में शिक्षक की अहम भूमिका होती है। वह देश के भावी नागरिकों अर्थात बच्चों के व्यक्तित्व संवारने के साथ साथ उन्हें शिक्षित भी करते हैं। इसलिए शिक्षकों द्वारा किए गए श्रेष्ठ कार्यों के लिए सम्मानित करने का दिन ही शिक्षक दिवस कहलाता है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत के राष्ट्रपति रहे, उनके जन्म दिवस के अवसर पर ही शिक्षक दिवस मनाया जाता है। वे संस्कृतज्ञ, दार्शनिक होने के साथ साथ शिक्षा शास्त्री भी थे। राष्ट्रपति बनने से पूर्व वे शिक्षा क्षेत्र में थे। 1920 से 1921 तक उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय में दर्शन शास्त्र के किंग जॉर्ज पंचम पद को सुशोभित किया। उन्नीस सौ उनचालीस से 1948 तक वे विश्वविख्यात काशी हिंदू विश्वविद्यालय के उपकुलपति पद पर रहे। राष्ट्रपति बनने के बाद जब उनका जन्म दिवस सार्वजनिक रूप से आयोजित करना चाहा तो उन्होंने जीवन का अधिकतर समय शिक्षक रहने के नाते इस दिवस को शिक्षकों का सम्मान करने हेतु शिक्षक दिवस के रूप में मनाने की बात कही। इस दिन स्कूलों, कॉलेजों में शिक्षक का कार्य छात्र खुद ही संभालते हैं। इस दिन राज्य सरकारों द्वारा अपने स्तर पर शिक्षण के प्रति समर्पित शिक्षकों को सम्मानित किया जाता है। शिक्षक राष्ट्र निर्माण में मददगार साबित होते हैं, वहीं वे राष्ट्रीय संस्कृति के संरक्षक भी हैं। वे बालकों को न केवल साक्षर बनाते हैं, बल्कि उनमें हित अहित, भला बुरा सोचने की शक्ति उत्पन्न करते हैं। इस तरह वे राष्ट्र के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। शिक्षक उस दीपक के समान हैं जो अपनी ज्ञान ज्योति से बालकों को प्रकाशमान करते हैं। वे राष्ट्र की संस्कृति के माली होते हैं जो संस्कार की जड़ों में खाद देते हैं और अपने श्रम से उन्हें सींच कर महाप्राण शक्तियाँ बनाते हैं। संत कबीर ने गुरु को ईश्वर से भी बड़ा माना है। उन्होंने लिखा है, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिलाए। शिक्षक को आदर देना, समाज और राष्ट्र में उनकी कीर्ति को फैलाना केंद्र व राज्य सरकारों का कर्तव्य ही नहीं, दायित्व भी है। इस दायित्व को पूरा करने का शिक्षक दिवस एक अच्छा दिन है। गुरु से आशीर्वाद लेने की भारत की अत्यंत प्राचीन परिपाटी है। आषाढ़ माह में पड़ने वाली पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा या व्यास पूर्णिमा का नाम इसी के निमित्त दिया गया है।